नमस्कार आज हम आपकी मुलाकाद करवा रहे हैं प्रसिद्ध उपन्यासकार नरेंद्र कोहली से कोहली के रामायन और महाभरत पर आधारित उपन्यासोंने काफी सुर्खियां बटोरी हैं महासमर, दीख्षा, अउसर, अभिग्यान, तोड़ो कारा, तोड़ो आधी उपन्यास आज भी साहित्य प्रेमियों के बीच काफी लोकप्रिय हैं विश्व हिंदी संबेलन में वेब दुनिया से बाचीत के दोरान कोहली ने हिंदी और साहित्य से जुड़े कई प्रस्णों के खुल कर जवाब दिये हिंदी को आगे बढ़ाने के लिए कि आपके लगता कि शिक्षा नीती में कुछ बजला होना चाहिए मेरा तो एक मात्र सिद्धानत है कि शिक्षा नीती जो आपकी है जिसमें यह है अपने स्वैम तै कर लिया कि छोटी छोटी कामों के लिए तो हिंदी चलेगी चपरासी हिंदी बोलेगा नॉन कमिशन्ड आफिसर आर्मी में जो है वो हिंदी बोलेंगे जो अधिकारी लोग हैं वो सब अंग्रेजी बोलेगे यह आपने तै किया क्यों क्यों नहीं आप उच्छ शिक्षा भारती यह भाशाओं में क्याता हम में देते ताकि अगर आप अपनी भाशा में करनी है मालीच एकनॉमिक्स ही आप पढ़ रहे हैं और हिंदी में पढ़ना है तो आपको चौथी कक्षा में अंग्रेजी पढ़नी की ज़रूरत नहीं पढ़ेगी हमारे बच्चे मैं अपने पोतों की बात कर रहा हूं घर में बिलकुल ही बोलते हैं स्क कर्जवत्ति क्यों है लोग कहते है कल में आप पड़नों की पसंड ही यह यह पसंद ओपर से यह आप ने घोप रकिय है कभी तुर्कों ने मोगलों सिंहानों पिशा करति है लुब हुए करे 562 रहे 269 allora तो जरा इतने सहज भाव से नहीं होगा, फुन खराबा भी हो सकता है, फ्रांस में हुआ, रूस में हुआ, आखर ये देश क्यों भाशा की दास्ता करेगा, कभी तो उठे गई, एक ची जो और मोदी जी ने बोरी थी कि अगर ऐसी वरक्षप की जाना थी कि तमिल के शब्द ह हिंदी में शामिल की जाए हैं? मोदी जी ने कहा इसलिए ठीक है, पर मैं सहमत नहीं हूँ, हमारे जो लेखक हैं जो तमिल प्रदेश से आते हैं, या जो अनुवादक हैं, जो हिंदी से तमिल तमिल से हिंदी करते हैं, या सारी भाशाओं में, वहां के शब्द अपने हैं आप साहिते पढ़िये, आपको वह मिल जाएगा, अगर कृष्णा सोबती लिखती है और इतने पंजाबी के शब्द लिखती है उसमें, तो आखिर पंजाबी से आगे ना, फणीश्वादनास्त रेणू ने उस क्षेत्र केवल बिहार की बात नहीं कर रहा हूँ, उस क्ष भाशा निर्मान आप लोग कर रहे हैं, ये लहोर में, पिशावर में, काबुल में, दुबई में समझी जाएगी, ये महराष्ट्र में, बंगाल में, उडिसा में, गुजरात में, तमिलनाडु में, केरल में नहीं समझी जाएगी, क्योंकि आप उसमें इतनी ज्यादा फा तो कहता है, पायर बैथा हो च्छे, पैर में व्यथा हो रही है, मैं अगर दिली में बोलूँ के मेरे सिर में व्यथा है, तो दूसरा अदमी उच्छल के आस्मान पर जा पहुंचता है, क्या बाशा बोल रहे हैं, उसी तरह से वो कहता है, आमर के पल्लव, हम कहते हैं आम का तो मुझसे अंग्रेजी न पूछी थी इसको ही क्या कते है मैं उसको पूरिय देश को को स्वीकार हो सके वो तभी होगी जब शब्दाली संस्क्रिट मूल के अरहे नहीं Gustav Karamba Visha mta using original नहीं तो अब लिखता हूं मैं तो ये सोच के नहीं लिखता कि यह बस्धों के लिखता हो देखा के यह बच्छों के लिए बढ़ों के लिए टबर स्वुझे हे बच्छों के लिखते हैं इसा नहीं जो भी शोच के लिखते हैं कि ये बच्चों के लिए है वो क्रित्रम साहित्य रच्टे हैं और वो बच्चे पढ़ते लिए हैं आपकी रचनाय महा समझे से बहुत पढ़ी नहीं हैं हम आये हैं तो और भी आएंगे ऐसी क्या बात है कारण को यह नहीं होता है रुची भीत है वाइविध्य इतना ज्यादा है प्रकृति में कि बहुत सारे लोग आप जैसे करें मेरी रचनाय बहुत पढ़ी जा रही है मैं मानता हूं मैं जानता हूं क्योंकि मेरा प्रकाशक में अगली किताब मांगता है पिछली की रॉयल्टी देता है इसका मतलब किताब बिक रही है और राम कथा बगारा को तो यह अपनी मॉलकता अपने था सब एक जैसा लिखने लगेंगे तो अनुकरण होगा अगर चतुरसें शास्त्री के वयाम रक्षामा के बाद मैंने ही लिखे रामकथा किसी भाषा में इतने बड़े उपन्यास के रूप में लिखी गई था मेरे बाद बहुत लोगों ने लिखा है अब वो विचारें नहीं उतने लोग के प्रियों हो सके पाठक लोग कहते हैं कि एक रोज मैं पुस्तक मेले में हिंद पॉक्ट बुक्स के स्टॉल पर खड़ा था तो वहां दो तीन लड़कियां ऐसे चात्रा होंगी वो भी देख र कि आपकी किताबें जैसी होती है राम कुमार बृर मरcky नहीं होती तो मैं ने का कि यह आप बताएएं मैं क्यों बता हूं मुझे तुर्यों लिखना मैंने लिख दिया अब पाठक की प्रतिक्रिया-öm प्रकाशक तक पहुछे तो पहुंचा रहा है पाठक यहां मुझे इत उसकी खोपड़ी में घुसता नहीं है, वो अपनी उसी लीक पर चला जा रहा है, वो आपने आपको बदल ले रहा है, लेकिन प्रकाशक जनता है, मुझ पर अगर मैं आपको यह कहूं तो थोड़ा आपको आश्चरी भी हो सकता है, लगभग 200 लोग शोध कर चुके हैं या कर लूर का एक पूरा ग्रुप था, अर्याना से है, केरल से है, सब जगा से, पूरे देश में इतने मुझे नहीं लगता कि किसी और जीवित लेखक पर इतने शोध ग्रंद आये हों, तो यह जनता की पसंद है, उसको आप रोप नहीं सकते हैं, जो मर्जी कर लें, आलो चक, जैसा मैं हूँ, मैं कोई अजूबा नहीं हूँ, और भी लेखा कैसे आएंगे, थोड़ी थोड़ी होता है कि समय के साथ, अब जैसे अमरितल नागर ने लेखा, जैसे हजारी प्रसाथ दुएदी ने लेखा, उन लोगों ने भी तो पुरान भी लिये, इतिहास भी लिया, जैसे हजारी प्रसाथ दुएदी का तो अनामदास कब हो था, एक मात्र उपनियास है जो उपनिशद पर है, उपनिशद को उपनियास के रूपन देना केसी ने सोचा नहीं होगा, पर उन्होंने लिखा, और अगर आप पढ़ें तो आपको लगएगा कि प्रेम कथा है, उ क्योंकि अगर आपको महत्व मिला तो मुझे नहीं मिलेगा, मुझे मिला तो आपको नहीं मिलेगा, तो वह एक दूस्य से को, अगर वो अपना-पना मौलिक हिसाब से लिखें, किसी से पूछ के नहीं लिखें, किसी आलोचक की शकल देखके नहीं लिखें, किसी प्रकाशक से पूछ के कि इसके पैसे कितने मिलेंगी मार के होगी कुछ और फजाओ जिससे हिंदी को और आगे बढ़ाए जासा कि आप पुछ पढ़िए हिंदी लिखिए हिंदी में सोचिए हिंदी में काम कीजी सबसे बड़ी बात यह हिंदी के विशे में बात मत कीजिए हिंदी में क आप अपनी हिंदी को सोधारेंगे, हिंदी को तो आप क्या सोधारेंगे? पर प्रांजल भाषा जो आप बोलेंगे, एक छोटी से घटना और सुना दूँ. मेरी पत्नी के एक सखी है, उसके घर जा रहे थे हैं. उसका पती बंगाली था. तो मेरे मन में एक द्वन्दव के वो बंगाली है अंग्रेजी बोलेगा और मैं तो हिंदी बोलता हूँ तो मेरे लिए बड़ी मुश्किल हो जाएगी क्या करूँ एक द्वन्दव लेके मैं गया उनके घर में एक JNU में फ्रांसीसी पढ़ाने वाली अध्यापिका बैठी थी फ्रेंच थी वो बैठी थी अब उसके बाद मैं इसके लिए तो अंग्रेजी बोलूँ उसके लिए फ्रांसीसी कहां से बोलूँ तो मैंने ताहि किया कि मैं तो हिंदी बोलूँगा और अपनी हिंदी बोलूँगा जैसी मैं बोलता हूं वेसी बोलूँगा मैं बोलता रहा है दस मिनिट के अंदर उस फ्रांसीसी महिला ने कहा कि दिल्ली में इतनी अच्छी हिंदी मैंने कभी नहीं सुनी तो ऐसा नहीं है, लोग पहचानते हैं, अब यहां जारखंड के तो नहीं है कुछ लोग, नहीं है, संथाल, भोजपूरी, यह वो, एक हिंदी के छात्र को, हम लोग जब पढ़ते थे, वो आया नहा लड़का तो रहगिंग के तौर पर, उसको पकड़ा हिंदी भाशी, बेह वहता है, तो बिचारा सोचता रहा, बुला नदी बहे है, क्योंकि भोजपूरी में वह अंतर नहीं होता, यह कठी नहीं हैं तो आएंगी, तो उन कठी नहीं को दूर के लिए, मैंने का, संकल्प होना से है, कि हम यह करेंगे, और करके रहेंगे, उसी जम्शेत्पूर से हम ने यह संकल्प किया, और मेरा ख्यायल है, कि हम जो भी साताथ विद्यारती थे, आज तक उसका निर्वाह हम कर रहे हैं।